नमो नमो तुलसी महारानी, जाके दरस परस अघना से महिमा वेद पुराण बखानी। छप्पन भोग छत्तीसों व्यंजन, बिन तुलसी हरि एक न मानी। नमो नमो तुलसी महारानी। शिव सनकादि आदि ब्रह्मादिक, खोजत फिरत महामुनि ज्ञानी। प्रेम भगति करी हरि बस कीने, और सांवरी सूरत हिया समानी। नमो नमो तुलसी महारानी। जय जय श्री राधे। आज बहुत से भक्तों की यह जिज्ञासा है कि आखिर वैष्णव लोग गले में तुलसी की कंठी क्यों धारण करते हैं, तुलसी की क्या महिमा है, तुलसी का हम कब पूजन करें, कब जल अर्पण करें, कब तुलसी को हम उतारें, अर्थात तुलसी को कब तोड़ना चाहिए। ये बहुत सारे भक्तों के प्रश्न थे, तो मैं एक साथ सभी प्रश्नों को लेकर आज उपस्थित हूँ। हमारे नाम उपचार चैनल में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि अभी अभी आपने देखा कि मैंने एक पद गाया कि नमो नमो तुलसी महारानी, छप्पन भोग छत्तीसों व्यंजन बिन तुलसी हरि एक न मानी। भगवान श्री हरि को, भगवान श्री नारायण को, हमारे राधारमण लाल को तुलसी के बिना भोजन का एक कण भी वो स्वीकार नहीं करते। तुलसी की हमारे शास्त्रों में इतनी अनंत महिमा क्यों है? आपने सुना अभी कि शिव सनकादि आदि ब्रह्मादिक श्रीमद् भागवत के एक प्रसंग में आता है कि सनकादिक ऋषि सनक सनंदन सनातन सनत कुमार जी वैकुंठ में जब प्रभु से मिलने गए तो उसी समय हवा का एक तेज झोंका आया और माँ भगवती लक्ष्मी ने भगवान के लिए जो भोग अर्पण किया उसमें एक तुलसी हवा के प्रवाह से वो तुलसी उड़ी और उड़ते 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 द्वार तक चली आई और सनत कुमार के नासिका के सामने से होकर जब वो गुजरी तो कहते हैं कि उसके उस सुगंध से पागल हो गए चारों भाई और सुध-बुध भुला के वैकुंठ में इधर उधर भागने लगे। आहा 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 प्रभु ये, ये क्या था, ये क्या था, ये क्या था। उस समय द्वारपालों ने कहा महाराज चलिए भीतर। यानी जिसके सुगंध मात्र से सनत कुमार जी सुध-बुध भुला बैठे उसकी अनंत महिमा। श्रीमद् भागवत में रास पंचाध्यायी में गोपियां जब कृष्ण के विरह में रुदन करती हैं तो आपको पता है तुलसी को क्या संबोधन किया? उस समय कहती हैं कश्चित् तुलसी कल्याणी गोविंद चरण प्रिय। दो शब्दों से संबोधन किया, एक तो कल्याणी, हे तुलसी आप संपूर्ण ब्रह्मांड का कल्याण करने वाली है, मानव मात्र का कल्याण करने वाली है, और गोविंद चरण प्रिय, और गोविंद के चरणों को चाहने वाली, भगवान के चरणों को अर्पित, भगवान को सर्वाधिक प्रिय, यानी वैष्णवों का यदि प्राण है तो वह है तुलसी। तुलसी की कितनी महिमा है स्कंद पुराण में, यत कंठे तुलसी नास्ति ते धरा मूढ़ मानसा, सुनो विष्ठा समम चांडम जलम च मदिरा समम। कहते हैं यत कंठे तुलसी नास्ति, जिसके कंठ में तुलसी नहीं है, ते धरा मूढ़ मानसा, इस धरती पर उससे अधिक मूढ़, उससे अधिक मूर्ख कोई नहीं। सुनो विष्ठा समम चांडम, वह व्यक्ति श्वान विष्ठा के समान जलम च मदिरा समम, ये समझ लीजिए जल भी अगर वो जल स्पर्श करे तो मदिरा बन जाए, उसके हाथ का जल पीना भी निषेध है, उसके यहाँ का भोजन भी श्वान विष्ठा के समान त्याग करने योग्य यानी वर्जित है। यह है तुलसी की अनंत महिमा। इसलिए हम वैष्णव लोग तुलसी धारण करते हैं। तुलसी का प्रतिदिन पूजन होना चाहिए। बहुत से लोग ये कहते हैं कि तुलसी के कुछ नियम हैं, तो हाँ नियम है। तुलसी के ये नियम है कि द्वादशी को माँ भगवती तुलसी स्वयं भी एकादशी का व्रत करती हैं, इसलिए द्वादशी को तुलसी को उतारना, हमारे ब्रज में उसको उतारना बोलते हैं, तोड़ना शब्द अच्छा नहीं लगता। तो तुलसी को द्वादशी को उतारना निषेध है। द्वादशी को जल भी नहीं देते बहुत, वैसे एकादशी को निषेध है, पर कई बार हम लोग दशमी विद्या तो नहीं करते ना। कई बार आपने देखा होगा हम लोग जब एकादशी करते हैं तो जो वैष्णव संप्रदाय के लोग एकादशी करते हैं वो प्राय उस दिन द्वादशी अधिक और एकादशी का मुहूर्त कम होता है, क्योंकि दशमी विद्या में लिखा कि अगर सूर्योदय में अगर दो घड़ी भी दशमी हो तो उस दिन दशमी नहीं करना चाहिए, उस दिन एकादशी का व्रत मान्य नहीं है, तो उस दिन फिर अगले दिन एकादशी का व्रत करते हैं। इसलिए एकादशी को इसलिए भी शायद वैष्णव लोग इसलिए एकादशी के दिन जल नहीं चढ़ाते, क्योंकि ताकि निर्जला एकादशी माँ तुलसी भी करती हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि उनको उनके मुख में वो जल चला जाए, इसलिए एकादशी को वर्जन। वैसे और भी कई तिथियों का वर्जन है। आ, कुछ वैष्णव लोग रविवार को भी तुलसी में जल देना अथवा तुलसी को उतारना निषेध बताया गया है शास्त्र में। वैसे पूर्णिमा अमावस्या को भी निषेध माना गया है। हाँ, तुलसी के मंत्र हैं, तुलसी को जल अर्पण करते हैं तब भी मंत्र बोलते हैं कि महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते। आदि व्याधि हरा नित्यम, आयुर्वेद में तुलसी के अनंत गुणों का वर्णन किया गया है, इसलिए आदि व्याधि शरीर के समस्त रोगों को नाश करने वाली है तुलसी महारानी, आपको प्रणाम। ध्यान दीजिएगा, जिस शरीर में तुलसी न हो उस शरीर का स्पर्श किया हुआ भगवान स्वीकार नहीं करते। वेद की ऋचाएं कह रही हैं कि अन्नोहम अन्नादस्त्वम, कि हे प्रभु ये संसार के जितने भी प्राणी हैं ये सब आपके भोग्य हैं, आप भोक्ता हैं। अन्नोहम, हम आपके अन्न हैं, और अन्नादस्त्वम, इसलिए इस शरीर रूपी अन्न को भी आप तब स्वीकार करोगे जब इस शरीर में कंठी हो। अच्छा देखो, यदि हम भूलवश कुछ सेवन कर भी लें तो इसको कंठ में धारण करते हैं, अर्थात मुख से कुछ भी जाएगा तो यहीं से होके जाएगा, तो स्वतः भोग लगता हुआ भगवान को अर्पित होगा। शास्त्र में तो ऐसा वर्णन है कि यदि निधनस्य समये तुलसी, लक्ष्मी नारायण संहिता का ये श्लोक है कि निधनस्य समये तुलसी वारी संग्रसेत सर्व पाप विनिर्मुक्त वैकुंठम याति भक्तराज। निधन के समय, मृत्यु के समय यदि किसी ने तुलसी जल मुख में दे दिया अथवा मृत्यु के समय कंठ में तुलसी की कंठी यदि पड़ी हो तो कहते हैं वह भी विष्णु लोकम सगच्छति, उस पर भी भगवान विष्णु का अधिकार है। इस विषय में एक बहुत सुंदर कथा जयपुर के पास, यदि बहुत से लोगों ने सुना हो तो जयपुर के पास एक लदाना करके स्थान है, लदाना, ठाकुर साहब लदाना पूरा नाम उसका। तो लदाना में एक मुस्लिम के गले में तुलसी की कंठी देखकर, ये उस समय की बात है जब मुगल कालीन शासक हुआ करते थे, तो उस समय उनके गले में तुलसी की कंठी जब देखी तो एक हिंदू राजा के दरबार में वो किसी काम से गए, तो उन्होंने पूछा भाई तुम्हारे गले में ये तुलसी की कंठी? बोले हाँ हुजूर। क्यों? बोले हुजूर मेरे साथ एक घटना घटी, उस दिन से मैं पहनता हूँ। बोले अच्छा क्या घटना बताओगे? बोले हाँ हुजूर मैं जरा कुछ काम करने खेतों में गया था, तो जैसे ही मैं खेतों में गया था तो हुजूर मैंने देखा दो लंबे लंबे बिल्कुल उनका काला स्वरूप है और बड़े मोटे मोटे बहुत भयानक उनका स्वरूप था, और वो दोनों आ, मुझे टकराए। मैं उन दोनों को देख के एकदम घबराने लगा, तो बोले नहीं नहीं डरो मत डरो मत, बैठ जाओ बैठ जाओ। तो मैंने पूछा आप लोग कौन है? बोले हम लोग यमदूत हैं। अच्छा जी, हाँ तो डरो मत, तुम्हें लेने नहीं आए। अच्छा तो फिर बोले पीछे से एक बैलगाड़ी आ रही है और उस बैलगाड़ी का ठीक इसी स्थान पर जो बैल बंधा होता है ना, वो जिस रस्सी से वो टूट जाएगा, और फिर वो जो बैलगाड़ी वाला है वो उस रस्सी को ठीक करने के लिए जब बैल के पास आएगा तो बैल और सींग से उसको प्रहार करके उसको मार डालेगा। जब वो मरेगा तो बड़ा पाप किया उसने जीवन में, कभी भगवान का नाम नहीं लिया, तो हम उसको लेके जाएंगे, तुम एक तरफ बैठ जाओ अभी। तो मैं एक तरफ खड़ा खड़ा देखने लगा। इतने में देखा कि वो बैलगाड़ी आई भी और आते ही ठीक वहां पर उसका वो जोत टूट गया, और उसके बाद वो जैसे ही बैल के गले की वो रस्सी ठीक करने लगा तो बैल ने क्रोध में उसके पेट में जब सींग प्रहार कर दिया तो वो इतनी जोर से उठा के गिराया तो एक झाड़ी पे गिरा।
वो गिरते उसके प्राण पकड़ उड़ गए, लेकिन मैं देख रहा हूं कि वो दोनों फिर उदास होके जाने लगे। मैं वहीं खड़ा था, मैंने कहा क्या हुआ, वो तो गिरा हुआ, आप उसको लेके नहीं जा रहे हैं? अरे बोले सब गड़बड़ हो गया। बोले क्या गड़बड़ हो गया? बोले गड़बड़ ये हुआ कि बैल ने उसको जहां फेंकना था वहां तो फेंका नहीं, गलती से दूर फेंक दे झाड़ी पे, और जिस झाड़ी पर फेंका वो तुलसी की झाड़ी है, you know तुलसी का बन है वहां, तो तुलसी पे गिरा, इसलिए अब उस पर हमारा अधिकार नहीं है, अब विष्णु के दूत आएंगे वो लेके जाएंगे। तो मैंने कहा तुलसी की इतनी महिमा, जो व्यक्ति मरा हुआ व्यक्ति भी तुलसी से स्पर्श हो जाए तो उसको यमराज छोड़ जाते हैं। तो हमारे शास्त्र में जो लिखा वो कितना सत्य है। इसलिए तुलसी वैष्णवों के प्राण है। गले में प्रत्येक व्यक्ति को तुलसी अवश्य धारण करना चाहिए। आजकल बहुत से लोग संकोच करते हैं, अरे क्या संकोच करना, संपूर्ण ब्रह्म, एक पतिव्रता नारी भी जब सिंदूर लगाती है, मांग भरती है, गले में मंगलसूत्र धारण करती है, क्या वो शर्माती है? पतिव्रता इसलिए कहलाती है, पति की परायण है वो। उसी प्रकार अखिल ब्रह्मांड के साहब का हम, हम के दास हैं, उनके अखिल ब्रह्मांड लोक ब्रह्मांड के संपूर्ण ब्रह्मांड के मालिक के साहब के हम दासत्व स्वीकार करते हैं, तो इसमें लज्जा कैसी? सीना तान के कहना चाहिए हाँ हम भगवान के दास हैं, इसमें शर्म कैसी? और तुलसी के इतने गुण हैं, देखिए संसार में भोजन अगर एक दिन बासी हो जाए तो उसको त्याज्य माना गया है, भोजन नहीं करना चाहिए। जल अगर एक दिन बासी हो तो उससे नहाना नहीं चाहिए अथवा उसको पीना नहीं चाहिए। किंतु तुलसी जी के लिए कहा गया न वर्जम तुलसी पत्रम, स्कंद पुराण में लिखा है कि न वर्जम तुलसी पत्रम न वर्जम जाह्नवी जलम, न वर्जम तुलसी पत्रम, तुलसी पत्र बासी भी हो। कई बार सर्दी में देखिए, आप देख सकते हैं मेरे साथ में तुलसी महारानी हमारे हरिद्वार की ठिठुरती सर्दी में आज थोड़ी सी कुमला गई है, तो कई बार तुलसी उस समय सूख जाती है। तो जब तुलसी सूख जाती है तो फिर हम भोग कैसे लगावें? जैसे रविवार को अगर न तोड़े, एकादशी द्वादशी को, तो एक दिन पहले ही हम उसको सिंचन करके रख लेते हैं और सूखी हुई तुलसी भी हम भगवान को भोग लगा सकते हैं, वो कभी अपवित्र नहीं होती। उसी प्रकार न वर्जम जाह्नवी जलम, उसी प्रकार गंगा जल भी कभी बासी नहीं होता, गंगा जल भी हम जीवन भर प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तुलसी की अनंत महिमा है, इसलिए वैष्णवों को तुलसी सदैव धारण करना चाहिए। और तुलस्यामृत जन्मासी, पद्म पुराण में क्या कह रहे हैं कि तुलस्यामृत जन्मासी सदा त्वम केशव प्रिय, केशवार्थम चिनोमि त्वाम वरदा भव शोभने। केशवार्थम चिनोमि, हे श्री कृष्ण आपके निमित्त हम इसको उतार रहे हैं। ये तुलसी तोड़ने का मंत्र है, तो तोड़ने का भी बता दिया और जल चढ़ाने का भी बता दिया। इसलिए तुलसी और प्रत्येक घर में सुहागिन स्त्रियों को प्रतिदिन संध्या के समय तुलसी जी के चरणों में धूप दीप अवश्य जलाना चाहिए। प्रत्येक वैष्णव को केवल तुलसी नहीं, ललाट पर ये तिलक भी, बहुत से लोग कहते हैं तिलक क्यों लगाते हैं, तो तिलक भी लगाना अनिवार्य है। ध्यान दीजिएगा, ये तिलक भगवान के चरणों का दासत्व है, हम भगवान के दास हैं। देखिए यूनिफॉर्म किसका नहीं होता, सड़क पर सिविल ड्रेस में कोई पुलिस वाला ट्रक को रोके तो कोई रोकता नहीं है, पर वही खाकी वर्दी में खड़े होके केवल हाथ ऐसे कर दे, दूर से रोक लेता है। एक वकील जब काला कोट न पहने तो वो अदालत में जाके वो जिरह नहीं कर सकता, बहस नहीं कर सकता, वो आत्मविश्वास, वो कॉन्फिडेंस नहीं आता। लेकिन जैसे वो काला कोट पहन लेते हैं तो कॉन्फिडेंस आता है। उसी प्रकार वैष्णवों के ये ललाट पर तिलक और गले में कंठी, ये दोनों हमें बड़े से बड़ा अपराध करने से, बड़े से बड़ा अभक्ष्य खाने से रोकते हैं। आप तुलसी कंठी कंठ में धारण करके कोई गलत वस्तु का सेवन कर ही नहीं सकते, कोई राजसी तामसी वस्तु का सेवन कर ही नहीं सकते, आप कोई पाप कर्म, कोई दुष्कर्म कर ही नहीं सकते। ये रोकता है आपको। ललाट पर तिलक को एक छोटी सी घटना आपसे शेयर करूं मैं। एक बार मैं हरिद्वार से भागवत करके वृंदावन जा रहा था अपने घर, तो दिल्ली से लगभग 40-50 किलोमीटर हम जा चुके मथुरा की ओर, तो जंगल के बीच में दोनों तरफ खेत, गन्ने के खेत, और बीच में आ, लगता इंजन खराब हो गया होगा, या आज से 20 वर्ष पहले की बात है। तो उस समय ट्रेन के सभी यात्री उतर गए, उतर के दोनों तरफ जो गन्ने के खेत थे बिना पूछे गन्ना उखाड़ उखाड़ के चूसने लगे। उसी समय एक सज्जन जो पीले वस्त्र में थे, संभवतः वो शांति कुंज के कोई भक्त रहे होंगे, तो वो आके मेरे बगल में बैठ गए और मेरे से पूछने लगे, और महाराज कहाँ जा रहे हो? मैं वृंदावन। बोले महाराज देख रहे हो? मैंने हाँ देख रहा हूँ। बोले मेरा भी बड़ा मन कर रहा है कि एक आध गन्ना उखाड़ के हम भी चूसें। तो मैंने कहा जाओ तो चूसो, किसने मना किया? बोले महाराज क्या करें, ये वेश, ये कंठी और ये तिलक ये रोक रहा है। मैंने कहा शाबाश, तुम्हारे मन में तो चोर है, पर ये जो बाहरी जो तुम्हारा परिधान है, ये परिधान तुम्हें उस पाप को करने से रोक रहा है। यानी मन से तो तुम चोर हो, तुम्हारे मन में तो है कि हम किसी किसान के गन्ने को हम चुरा के उसको चूसें, तो मन से तो तुम पाप कर रहे हो, पर तुम्हारा तन उस पाप को करने से रोक रहा है। और कलयुग में ये छूट मिली हुई है। कलिमह एक ही परम प्रतापा और मानस पुण्य हो ये नहीं पापा। कलयुग में मन का किया हुआ पाप नहीं, तन का किया हुआ पाप ही मान्य है। यानी मन से अगर आप केवल सोचते हो और जब तक करोगे नहीं तब तक वो यमराज के खाते में दर्ज नहीं होगा। तो इसलिए ये ललाट पर तिलक शान से लगाइए, गले में कंठी शान से लगाइए। एक अकबर के जमाने की घटना है कि कहते हैं कि उस समय जब अकबर ने आकर देखा कि उत्तर भारत में चारों तरफ हिंदू शासक भी बड़े बड़े राजपूतों का शासन था, तो उनके माथे पर तिलक होता था, तो उसे देख के बड़ा क्रोध आता था। तो उसने फरमान जारी कर दिया कि किसी भी हिंदू के माथे पर तिलक नहीं होना चाहिए, जो भी होगा, अगर जिसके भी माथे पर होगा उसे गरम लोहा गरम करके उसके सिर पर दाग दिया जाएगा, यदि ऐसा किसी ने किया तो। इतना सुनकर एक हरिराम व्यास जी के शिष्य थे, परम शिष्य श्री मधुकर शाह जी। उन्होंने कहा कि हम जाएंगे, और उन्होंने क्या किया, वैसे तो वो बगलबंदी पहनते थे, उस दिन उन्होंने बगलबंदी भी नहीं, उन्होंने उस दिन संपूर्ण शरीर में केवल एक कटी भाग पर धोती पहनी, ऊपर कुछ नहीं पहना, और द्वादश तिलक, जैसे हम लोग वैष्णव लोग बारह अंगों में तिलक ना, केशवाय नमो, नारायण नमो, माधवाय नमो, वैष्णव नमो, ऐसे पूरे शरीर के अंगों में द्वादश तिलक लगा के, बड़ा सा तिलक लगा के और अकबर के द्वार में पहुंच गया। अकबर ने कहा कि तुम्हें पता नहीं क्या, तुम्हें हमारे फरमान किसी ने बताया नहीं? बोले बताया। बोले तुम्हें परिणाम पता है? बोले बिल्कुल पता है। और फिर भी तुम्हें डर नहीं लग रहा है? बोले महाराज डर कैसा, आप केवल एक छोटे से भूभाग पर शासन करते हैं और हम संपूर्ण भूमंडल पर शासन करने वाले उस अखिल ब्रह्मांड के स्वामी के हम दास हैं। तो यदि हम पर कोई संकट आए, हमें अपने भगवान पर भरोसा है, वो हमारी रक्षा करेगा, इसलिए हमें आपसे डर नहीं लगता, हम तो लगाएंगे। इतना निर्भय होकर, निर्भीक होकर जो जवाब दिया, अकबर प्रसन्न हो गया। बोले वाह, सच्चे हिंदू तुम ही हो, सच्चे भक्त तुम ही हो, जो तुम्हें अपने भगवान पर भरोसा, बाकी सब डरपोक हैं, इसलिए आज से ये फरमान कैंसिल। और उस दिन अकबर ने वो वापस ले लिया। ऐसी ही कथा मैंने एक बहुत महान संत के मुख से सुनी थी तुलसी के विषय में। कहते हैं अकबर और बीरबल से जुड़ी बहुत सारी कथाएं हैं। कहते हैं एक बार कहीं रथ में कहीं जा रहे थे, तो रास्ते में बीरबल को जब भी तुलसी का दर्शन होता है, हे तुलसी महारानी, हे माते आपको प्रणाम, ऐसे तुलसी को प्रणाम करके जाते। तो दो चार बार जब रथ रोका तो अकबर एकदम खींच गया। अकबर ने कहा ये क्या बार बार माते माते करते हो, रोको। तो अकबर उतरा और उतर के तुलसी के पौधे को उखाड़ के और ऐसे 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 करके फेंक दिया। बोले खबरदार आप दोबारा रोका तो। बीरबल मनीमन अपमान का घूंट पी के रह गया, पर बीरबल तो बुद्धिमान था। थोड़ी दूर गया, इस बार फिर रथ रोका और रोक के इस बार कहा पिताजी प्रणाम। तो बोले अब ये कौन है? बोले माताजी को तो आपने फेंक दिया, ये पिताजी हैं, ये हमारे हिंदू धर्म के पिता हैं। बोले भाई तुम्हारे ये सारा खानदान सड़क पर ही है। बोले हाँ महाराज। बोले रोको, इसको भी फेंकेंगे। और जैसे ही अकबर उतरा, उतर के जैसे ही उखाड़ा तो अकबर तो महाराज नाचने लगा, खुजली क्यों? वो बिच्छू पौधा था, होता है ना वो बिच्छू पौधा जो लगने मात्र से शरीर में खुजली हो जाए। अब तो पूरे शरीर में जलन हो रहा, अरे भाई बचाओ क्या? बोले महाराज हम तो पहले कह रहे थे माँ तो क्षमा कर देती, आपने माँ को उखाड़ के फेंक दिया वो क्षमा, लेकिन पिताजी तो दुलत्ती मारते, पिताजी से डरते, पिताजी क्षमा नहीं करते। अरे बोले तू अब बता इसको उपचार कैसे होगा? बोले इसका उपचार माँ करेगी। जिस माँ को आपने फेंका उसी माँ को पुनः श्रद्धा माथे से लगाइए और उसके पत्तों को ऐसे कुचल कर रस निकाल के थोड़ा सा रस शरीर में लगाइए, थोड़ा सा पी लीजिए, आपकी खुजली शांत हो जाएगी। अकबर ने ऐसा किया और ऐसा हमने सुना इतिहास में कि अकबर ने जब दो विवाह किए तो दूसरी विवाह उसने, दूसरा विवाह जो किया था वो हिंदू महारानी से किया और प्रतिदिन वो तुलसी का चरणामृत लेता था और आरती दर्शन करने जाता था महल में। ऐसा हमने इतिहास में सुना। अब ये सच है कि झूठ है प्रभु जाने, किंतु तुलसी भगवान को प्रिय है। हनुमान जी जैसे वैष्णव जब सुंदरकांड में लंका जाते हैं तो वहां पर भी स्पष्ट कहा, रामायुध अंकित गृह शोभा बरनि न जाय, नव तुलसी का वृंद देखी हर्ष कपिराई। भगवान श्री राम के अनन्य भक्त हनुमान जी बजरंग बली स्वयं जिसे देखकर प्रसन्न हो जाए, ऐसे राक्षस नगरी में भी, लंका नगरी में भी विभीषण जैसा वैष्णव जो अपने घर के आंगन में तुलसी का कुंडा लगाते थे। इसलिए हम हिंदू वैष्णवों को प्रत्येक घर के द्वार पर तुलसी का कुंडा लगाना चाहिए और शरीर में तुलसी अवश्य धारण करना चाहिए। तुलसी धारण करने से भक्ति में उत्तरोत्तर वृद्धि होती है। जय जय श्री राधे।